Friends welcome to Student Pedia St Xavier's College Ranchi office syllabus आ गई है और यहाँ पर हम बात करेंगे syllabus में क्या पढ़ना है आपको, एग्जामिनेशन पैटर्न कैसा है, साथ में जानेंगे यहाँ पर जो है आप कैसे अच्छा स्कोर कर सकते हैं। दिन में ही आ गई थी थर्टीन जून 2024 दिन में ही syllabus आ गई थी, पर अपलोड नहीं कर पाया क्योंकि व्हाट्सएप में बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं। एंट्रेंस एग्जामिनेशन जैसे कम आता है, यहाँ पर स्टडी मटेरियल चाहिए होती है, साथ में एक्सप्लेनेशन देना होता है, बहुत सारे क्वेरीज आपके होते हैं, तो इसलिए ओवरऑल टाइम भी बहुत चला जाता है उस पर। यहाँ पर जो है अभी फिर फ्री हुआ हूँ, फिर भी पेंडिंग बहुत सारे व्हाट्सएप के मैसेजेस अभी भी हैं। यहाँ पर जो है चलिए जल्दी से बात कर लेते हैं बीएससी biotechnology की अदर सब्जेक्ट की आप देख सकते हैं, जो भी आपको होगा सर्च इंडिविजुअली आप कर सकते हैं। यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन बीएससी biotechnology की समझना बहुत आसान है। यहाँ पर जो है आपको स्पेसिफिक चीज़ पढ़ने के लिए नहीं बोलते, सिंपली बोल देते हैं बायोलॉजी केमिस्ट्री आप प्लस टू लेवल की पढ़ें। अब यहाँ पर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं प्लस टू लेवल यानी यहाँ पर क्या सिर्फ क्लास ट्वेल्थ या इंटर की पढ़ें, तो इंटर लेवल लिखा गया है, यानी यहाँ पर इंटरमीडिएट से जो है ज़्यादा पूछेंगे। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे क्लास इलेवन की कैसे पढ़ें, यहाँ पर काफ़ी दिन हो गया अभी ट्वेल्थ की पढ़ें। तो देखिए यहाँ पर जो है क्वेश्चन ज़्यादा अगर देखा जाए, जहाँ तक सीनियर्स आप, आपके सीनियर्स का एक्सपीरियंस रहा है, वो बोलते हैं कि ट्वेल्थ से ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ से ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप क्लास इलेवन को बिल्कुल इग्नोर करें। यहाँ पर जो है ऑल पॉसिबल वे में आपको थोड़ा देखना होगा, कंप्लीट करना होगा। यहाँ मोस्ट ऑफ लोगों का जो एक्सपीरियंस रहा है, आपको बता दूँ, उनका कहना है कि एन सी ई आर टी से जो है क्वेश्चंस होते हैं डायरेक्टली, तो एन सी ई आर टी आप पढ़ सकते हैं, पर इतने कम टाइम में एन सी ई आर टी को समझ कर पढ़ना बहुत मुश्किल है। ऑल दो आपने पहले पढ़ा होगा, पर यहाँ पर जो है आपको बतला दूँ, आप सिंपली एम सी क्यू क्वेश्चंस लगाइए, सबसे बेस्ट वे है अच्छा स्कोर करने का। एम सी क्यू जितना हो पाए आपसे उतना एम सी क्यू यहाँ पर आपको सॉल्व करना चाहिए। अभी चैप्टर वाइज जो है एम सी क्यू यूट्यूब पे अवेलेबल है, बेस्ट वे है, आप उसे देखेंगे क्वेश्चन डायरेक्टली मैच भी करेगा और एक रीडिंग हो सकती है तो आप लगा लें, क्वालिफाई आसानी से कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए पैटर्न बात कर लेते हैं, हंड्रेड एम सी क्यू क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, यानी यहाँ पर आप देखें हंड्रेड मार्क्स का एम सी क्यू क्वेश्चन है, जिसमें से जो है सेवेंटी फाइव क्वेश्चन बायोलॉजी की होगी। जिनकी बायोलॉजी अच्छी है बहुत अच्छी बात है, वहाँ पर ज़्यादा स्कोर होएगा। और यहाँ पर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन केमिस्ट्री से होंगी, केमिस्ट्री भी कहीं ना कहीं रोल प्ले कर रहा है, वेटेज ज़्यादा यहाँ पर जो है आप देखें बायोलॉजी का है, पर इंपॉर्टेंट प्ले करेगा रोल यहाँ पर केमिस्ट्री, क्योंकि केमिस्ट्री यहाँ देखा गया है बहुत स्टूडेंट यहाँ पर ज़्यादा अच्छा स्कोर नहीं कर पाते, इसलिए केमिस्ट्री में भी आप ध्यान देंगे। और नेगेटिव मार्किंग रखी गई है वन पॉइंट फोर, यानी वन बाई फोर जो है, यानी पॉइंट ट्वेंटी फाइव मान लें अगर आपका जो है ये क्वेश्चन चार मार्क्स का है तो एक मार्क्स आपके नेगेटिव होंगे। तो ऐसे जितने भी आप देखें यहाँ पर ज़्यादा नेगेटिव नहीं हो रहा है, या वन थर्ड अगर रहता, ठीक है, तो यहाँ पर ज़्यादा नेगेटिव होता, पर यहाँ पर है नहीं तो अटेम्प्ट ज़्यादा रखिएगा आप। यानी ऐसा ना कर रहे हैं आपके पूरे क्वेश्चन जो है आप यहाँ जो जिसमें भी डॉट हो रहा है उसे नहीं लगा रहे हैं, जिसमें फिफ्टी फिफ्टी लगे आपको उसे अटेम्प्ट करके आना है हंड्रेड परसेंट, ठीक है, तभी जाकर अच्छा स्कोर हो पाएगा आपका। और जो बिल्कुल ब्लाइंड क्वेश्चन है, यानी एकदम समझ नहीं आ रहा, कोशिश सबने आपने कर ली, यहाँ पर जो है आपको बिल्कुल समझ नहीं आया, तो ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना। पर आपको हल्का से भी डाउट लगे कि हो सकता है मुझे आ जाए, या आपको यहाँ पर जो है आपके मन में हो कि हो सकता है सही है, तो बिल्कुल होगा वो, उसे अटेम्प्ट करना है, आपको फ़ायदा होता है ऐसे में, क्योंकि ज़्यादा नेगेटिव नहीं होती है। अगर वो आप जो है चार क्वेश्चन भी यहाँ पर मान लीजिए, चार क्वेश्चन भी आप चार क्वेश्चन में जो है तीन आप गलत करते हैं और एक आपका जो है यहाँ पर सही हो जाता है तो आपको पॉइंट ट्वेंटी फाइव का फ़ायदा होता है, ये जान लीजिए आप। और चार में जो है एक सही तुक्का लग ही जाता है, इसलिए अटैम्प्ट ज़्यादा कीजिएगा। पर ब्लाइंड क्वेश्चन को फिर से बता रहा हूँ, मत कीजिएगा, अदरवाइज नेगेटिव बहुत हो जाएगा। ब्लाइंड क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आप पहले कभी आपने देखा नहीं है, आपको कुछ समझ नहीं है, ऐसे क्वेश्चन को टच मत कीजिएगा। यहाँ पर जो है बोला गया है ड्यूरेशन एंट्रेंस एग्जामिनेशन का आपको वन एंड हाफ आवर देखने को मिलेगा। टाइम बता दिया गया है दो पंद्रह से तीन पैंतालीस तक का है और जो है इससे पहले आपको जाना होगा। वेन्यू इसका st Xavier's College यहाँ पर होगा, जहाँ एंट्रेंस एग्जामिनेशन सेंटर है आपका। और कई लोग एडमिट कार्ड का पूछ रहे थे, एडमिट कार्ड आ जाती है तीन दिन पहले, ठीक है, पहले सात दिन पहले देते थे, तीन दिन पहले। और एडमिट कार्ड से मतलब मत रखिए, एक दिन पहले भी आएगा तो कोई मसला नहीं, क्योंकि आप जो है जाना कहाँ है st Xavier's College Ranchi, ये याद रखें। और यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन मैंने बता दी, साथ में बता दूँ ओ एम आर सीट में होगा, पेन लेकर जाइएगा, ठीक है, ये देख लीजिए। और यहाँ पर कुछ बताने लायक तो नहीं है, एंट्रेंस डेट देख लीजिए, पढ़ना अगर आप चाहते हैं अच्छे से पढ़िए। होप आपको समझ में आ गया। Thanks for watching, best of luck.